अगर आप कहते हो कि आपको मोज से ड़न नहीं लगता तो आप या तो जूट बोल रहे हो या फिर आप कोरका हो या आज हम बात करने वाले है भारती आर्मी के सबसे खतरनाक कमांड होगी वाट इज गौर्खा फेमस पाक कोरखा लोग इतने फेमस कियों होते हैं भारती आर्मी में उनकी इतनी पड़ी पहचान क्यों है? तो उसी भे आज हम एक सब्सक्राइब आदे वाले हैं और जो वीडियो लिए डिस्कुर्प्शन में सभी प्यरे इराक्टरोव्ट का लिंग भी डिस्कुर्प्शन में देखे और ये मैं से लिल्ठाइबू है ले कि एक सामने पार वेपन लीचा उटाए हो इनके बारे में कहा जाता है कि इन्हें मरने से डर नहीं लगता हालात कैसे भी हों यहर समय लड़ने को तैयार रहते हैं बहादूरी ऐसी कि बिटिश सेना ने भी इने सेना में जगे दिये भारत की सेना के ये जवान शान है हम बात कर रहे हैं गोर्खा सेनिको की कहते हैं कि जब गोर्खा हत्यार उठा लेता है तो दुश्मन बिना युद्ध कीये ही उसके आगे नतमस तक हो जाता है यह भारे में भारती सेना के प्रखम फिल्ड मार्शल सैम मानिकशा ने कहा था अगर कोई वक्ती अगर यह कहتा है कि वो मरने से दड़ता नहीं है है या हम गुरकाट बोल रहा है या फिर वो ईक गुरका है मानिक्शा की बात भारती सेना की गोर का रेजिमेंट सच साबित करती है 24 अप्रेल 1815 को बिटिश द्वारा इस रेजिमेंट की नीव रखी गई गोर का रेजिमेंट मलिदान का दूसरा नाम है इसी रेजिमेंट के भरो से तो अंग्रेजों ने हिटलर से टक कर ली और हिटलर इस ट्रेजिमेंट से इतना प्रभावित हुआ कि वो भी इस रेजिमेंट की बदोलत पूरी दुनिया को जीत लेना चाहता था भारती सेना के गोर्का रेजिमेंट के बारे में माना जाता है कि ये सेना की सबसे जामबा सिकाई है भारती सेना में गोर्खा रेजिमेंट के सैनिक आजादी के समय ब्रिटिश और नेपाल के राजा के द्वारा कियेगे समझोधी के आधार में काम करते हैं ये सैनिक नेपाल भारत और ब्रिटेन की सैनाओं के लिए काम करते हैं गोर्खा किसी एक जाती की युद्धा नहीं बलकि नेपाल में इसला गोर्खा है जो अपने युद्धाओं के लिए प्रसिद्ध है भारत की सेना में गोर्खा सेनिकों की भरती पहाड़ों में रहने वाले सुनावाद गोर्खा राय, सागर और लिंबु आधी जाती सिक़्ी जाती है बिट्श शेना भी ऐसे ही इनकी भरती करती है ऐसा कहा जाता है कि गोर्खा प्रैकर्टिक रूप से ही युद्धा होते है गोर्खा सेनिकों को उनके आक्रमन करने की आक्रमन चैली के लिए जाती है ये मजबूर, पुर्तीले, सुव्य वस्ते, पहड़ों परिपूर, वफादारी और साहस से भरे होते है जब भारत बिर्टिस सामराज्जी का हिस्सा था तब प्रतम विश्व युद्ध में प्रिटिस सामराज्जी की तरफ से नेपाल के दूलना गोर्खा सेनिकों ने भाग लिया था तस युद्ध में उन्होंने दुश्वनों को धूल चटा दी थी और आज भी विश्व युद्ध में उनकी बहादुरी के किस्स सुनने को मिलते हैं हालांकि पहले विश्व युद्ध में करीब 20,000 पूंखा सेनिक मारे गए थे गोर्खाओं की बहादुरी से प्रभावित होकर अंग्रिजों ने 1857 से ही अपनी सेना में गोर्खाओं को भरती करना शुरू कर दिये था भारत के प्रथम 77 संग्राम में इन्होंने ब्रिटिश सेना का साथ दिया था क्योंकि उस समय ये इस्ट इंडिया कंपनी के अनुबंद पर काम करते थे 1947 में जब भारत आजाद हुआ तो ब्रिटिन भारत और नेपाल के बीच एक त्री पक्षी समझोता हुआ और इस समझोते के तहद ब्रिटिश भारती सेना का हिस्सा रही सिक गोर्खा रेजिमेंट भारती सेना का हिस्सा बनी आजादी के बार साथवी गोर्खा राइपल्स और दसवी गोर्खा राइपल्स के सैनिकों को भारती सेना में शामिल करने के लिए साथवी गोर्खा रेजिमेंट बनाई गई इस समय भारती सेना में 7 गोर्खा रेजिमेंट है और इन 7 रेजिमेंट्स की 49 अटारियन देश शिवा कर रही है इन में से 6 रेजिमेंट ब्रिटिश भारती सेना में शामिल की गई थी जबकि 7 रेजिमेंट को आजादी थी भारत बनाया गया था गोर्खा रेजिमेंट की पैचान 12 इंच लंबा, मुकीला, धारा घुकुरी और दिल्चा है यह सनिक खुकुरी को अपनी नीजी हत्यारों के रूप में अपने साथ रखते हैं गौर्खा रेजिमेंट का रेजिमेंटल चिन भी खुकरी है ऐसा कहा जाता है कि एक गौर्खा जब अपनी खुकरी को निकाल लेता है तो वो दुश्मन का खून बहाएं बिना मयान में नहीं जाती जै महाकाली आयूं गौर्खाली की युद्ध नाद करके ये दुश्मन पर टूप पड़ते हैं पेंसैनिको का नारा कायर होने से तो मरना अच्छा है इस नारे के साथ ही ये दुश्मन सेना का खून जाते हैं भारती सेना को गोर्खा रेजिमेंट ने दो फिल्ड मार्शिनल भी दिये हैं सैम मानिक शाह और जन्रत दलवीर सिंग सुहाग गोर्खा रेजिमेंट से ही हैं भारती सेना की गोर्खा रेजिमेंट ने पाकिस्तान और चीन के खिराब कोई सबी लड़ाईयों में दुश्मन सेना को अपनी बहादुरी का लोहा मनवा दिया था युद्धों में अपने साहा सुर्शोडी से दुश्मन को बस्त करने वाले इन सैनिकों को तब तक 11 बील चक्र, 2 महाविच चक्र, 3 अशोक चक्र, 1 परमविच चक्र से सम्मानित किया जा चुका है सिया चिन की ऑपरेशन मेगदूत में भी भारती सेना के गोर्खा रेजिमेंट के जवानों ने अदमे साहस और वीर्दा दिखाई दी हर साल 1200 से 1300 नेपाली गोर्खे भारती सेना में इस समय 120,000 गोर्खा सेनिक है बलिदान ही इस रेजिमेंट की पैचान है यहां होने का मतलब चुनोतियों से दो चार होना होता है मात्र भूमी पर मर मिटना इस रेजिमेंट की पैचान है धन्य है यह रेजिमेंट जो हमारे देश की रक्षा के लिए सदेव दत पर रहते है कोई डाउट निया कि गोर्खा रेजिमेंट सबसे खतरनाक कमांडों में से है उनका चुम अटेक करने का तरीका है वो सबसे अलग होता है दुश्मनों की खोफ हो जाता है कि दुश्मन तो खड़ा ही नहीं पता उसके पैरोते ले तो उनी दर्ती ही निकल जाती है